अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, exercise 3.2 के क्वेश्चन नंबर 1 का एट्थ पार्ट है। ये पार्ट इसी क्वेश्चन के सेवन्थ पार्ट से मिलता जुलता है। तो आइए देखते हैं इसमें हमने क्या करना है। इसमें हमने एवेलुएट करना है integration of y into y plus one over y को। तो क्योंकि इसकी integration लेनी है तो यहाँ पर इंटीग्रल साइन आ जाएगा, साथ में dy आ जाएगा। तो यहाँ पर भी क्योंकि स्क्वायर रूट इन्वॉल्व है, तो क्योंकि स्क्वायर रूट इन्वॉल्व है तो y ग्रेटर देन ज़ीरो ये कंडीशन दी गई है इस क्वेश्चन में, ताकि ये इसमें हमें ये प्रॉब्लम ना हो कि अगर y क्योंकि अगर नेगेटिव आ जाए, ज़ीरो से स्मॉलर आ जाए तो ये कम्प्लेक्स नंबर बन जाएगा। तो सो यहाँ पर ये कंडीशन दी गई है कि ये रियल नंबर्स हैं। तो सबसे पहले प्रीवियस क्वेश्चन की तरह इसको सिंप्लीफाई करते हैं। यहाँ पर y की पावर वन ओवर टू, उसके रूट का मतलब होता है कि y की पावर वन ओवर टू है, ये मल्टीप्लाई होगी टर्म इन दोनों टर्म्स के साथ। तो जब फर्स्ट टर्म के साथ मल्टीप्लाई होगी तो यहाँ पर y की पावर वन है, ये y की पावर वन ओवर टू थी, तो मल्टीप्लाई होंगे तो पावर्स ऐड हो जाएंगी। इसी तरह प्लस ये y की पावर वन ओवर टू वन से मल्टीप्लाई होगी तो y की power one over two. Next step में हमने ये करना है कि जो y डिनोमिनेटर में सिंगल टर्म है ये इन दोनों टर्म्स के साथ अलग अलग कर देनी है और बाहर हम dy लिख देंगे। नेक्स्ट हम मजीद सिंप्लीफाई करते हैं इसको। Y to raise power one plus one over two है, तो यहाँ पर क्योंकि y की पावर वन है, ये जब ऊपर लिखेंगे तो y की पावर माइनस वन हो जाएगी, यानी कि दो बेसिस सेम है तो इनकी पावर्स ऐड होती हैं। तो क्योंकि ये डिवाइड हो रही थी टर्म तो वन जब ऊपर लिखेंगे तो माइनस वन हो जाएगा। प्लस यहाँ पर भी बेसिस सेम है तो वन ओवर टू वाई ऊपर लिखेंगे तो इसकी पावर माइनस वन और बाहर dy। अब देखें यहाँ पर माइनस वन और प्लस वन कैंसिल आउट हो जाएंगे, y की पावर वन ओवर टू प्लस यहाँ पर हाफ में से सब्ट्रैक्ट हो रहा है वन, तो ये एलसीएम बेशक ले लें तो ये y to raise power minus one by two बन जाएगा, क्योंकि टू वन टाइम्स टू तो one minus two minus one over two बाहर dy है। तो यहाँ पर y to raise power n और यहाँ पर again y to raise power n, तो ये formula integration of x to raise power n, यहाँ पर dx था तो x to raise power n हो तो dx आता है और इक्वल होता है x to raise power n plus one over n plus one plus c के, और ये वैलिड नहीं है n माइनस वन के लिए। तो यही फार्मूला हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर क्योंकि वेरिएबल y है तो y की power one by two plus one ओवर में one by two plus one, इसी तरह प्लस y की power minus one by two plus one over minus one by two plus one. तो y की पावर बन जाएगी हमारे पास, यहाँ पर एलसीएम लेंगे तो थ्री ओवर टू, ये एलसीएम लेंगे तो two one times two plus one three over two होता है, तो साथ में लिखेंगे तो टू ओवर थ्री प्लस यहाँ पर y to raise power one over two, नीचे भी क्योंकि माइनस हाफ माइनस है और फुल प्लस वन है तो ये प्लस वन बाई टू बनता है डिनोमिनेटर में, तो साथ लिखेंगे तो टू। तो क्योंकि यहाँ पर हमने integration ली थी इन दोनों टर्म्स की, तो यहाँ पर बेहतर यह था कि आप एक स्टेप और कर लें कि फर्स्ट टर्म की integration कर लें प्लस सेकंड टर्म की integration कर लें। अदरवाइज ये स्टेप अगर आप स्किप भी करना चाहते हैं, यानी कि इसके बाद ये स्टेप भी करना चाहते हैं, तो आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं या इंडिविजुअली आप अलग-अलग integration करके फिर integration अप्लाई करें। तो जब integration साइन रिमूव करते हैं तो प्लस सी लिखें, यही सी नीचे भी आएगा। तो इस तरह ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो जाएगा। इसी तरह हम नेक्स्ट लेक्चर में इसी क्वेश्चन का जो नेक्स्ट पार्ट है उसमें गिवन integration को एवेलुएट करेंगे।